नमस्कार, ओम शांति। आप देख रहे हैं peace news और आपके साथ मैं हूं शिवांगी। आज विश्व पर्यावरण दिवस है, इसलिए आज के इस खास बुलेटिन में हम पर्यावरण के विभिन्न मुद्दों पर चर्चा करेंगे, क्योंकि विश्व पर्यावरण दिवस हर साल बड़े ही जोरों शोरों के साथ हर जगह मनाया जाता है। सन 1972 में संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा विश्व पर्यावरण दिवस मनाने की घोषणा की गई थी और 5 जून सन 1974 को पहली बार विश्व पर्यावरण दिवस मनाया गया था। इस दिन हम सभी प्रकृति के प्रति अपनी कृतज्ञता व्यक्त करने का भी दिन कह सकते हैं। ठीक वैसे ही जैसे हम अपनी जीवनदायिनी माँ के लिए मदर्स डे मनाते हैं, तो प्रकृति भी हमारे लिए किसी जीवनदायिनी से कम नहीं है। लेकिन आज पूरे विश्व में क्लाइमेट चेंज, ग्लोबल वार्मिंग और भयंकर बीमारियों के दुष्प्रभाव बढ़ते जा रहे हैं, क्योंकि इंसानों ने अपने भौतिक सुख सुविधाओं को पूरा करने के लिए समय-समय पर प्रकृति के साथ छेड़छाड़ कर इसका दोहन किया। नतीजा, आज हम जल, ध्वनि और वायु प्रदूषण जैसी समस्याओं का सामना कर रहे हैं। आज यह हम भूल गए हैं कि सृष्टि तीन सत्ता से बनी हुई है, प्रकृति, पुरुष और परमात्मा। और अगर हम प्रकृति का इसी तरह दोहन कर प्रदूषित करते रहें तो वह दिन दूर नहीं जब मनुष्य जीवन पर संकट आ जाएगा।
When we look at this precious pearl which is here in the middle of outer space, and we see this blue pearl, the only planet that's able to support life in the way that we know, at least at the moment, we realize how sacred the planet is and how sacred life is. This earth has supported life for millennia, and when we appreciate it and we give our love and care and gratitude, um, to the fact that it's looking after us so well, then Earth responds to us with that love also. For some time, maybe a few hundred years, we've thought about the earth not as something sacred, but we've thought about it as a resource from which we can take. And this is what we've been doing. With aggression, just concerned about consumption, just wanting it to continually give to us. And of course, it's got finite resources. It cannot just continue to give. And maybe now it's time to renew our bond of faith and love with the divine and also with the earth.
प्रकृति की रक्षा हमारे जीवन की रक्षा है। इसी पर बात करने के लिए हमारे बीच में दो खास मेहमान इस वक्त मौजूद हैं, जिनसे हम बातचीत में जानेंगे कि प्रकृति की रक्षा कैसे करें। आपको बता दें कि एक तरफ brahma kumaris संस्थान के अतिरिक्त महासचिव bk बृजमोहन जी हैं और दूसरी तरफ पर्यावरणविद व brahma kumaris के वैज्ञानिक और अभियंता प्रभाग के अध्यक्ष bk मोहन सिंघल जी हैं, जो हमारे साथ जुड़ चुके हैं। आप दोनों का हमारे इस बुलेटिन में बहुत बहुत स्वागत है। मेरा पहला सवाल मोहन सिंघल जी से है। अगर पर्यावरण प्रदूषण की हम बात करें तो इसके दो मुख्य कारण हैं, पहला स्थूल और दूसरा सूक्ष्म, जिसे हम कह सकते हैं कि पहला बाह्य प्रदूषण और दूसरा आंतरिक प्रदूषण है। आंतरिक प्रदूषण के बारे में हम bk बृजमोहन भाई जी से बाद में जानेंगे, लेकिन पहले आप बताएं कि बाह्य प्रदूषण क्या है और इसके मुख्य कारण कौन से हैं।
इस समय हर एक मनुष्य, पूरा विश्व, लगभग सभी सरकारें बहुत चिंतित हैं इस बारे में। मैं इस रेफरेंस में एक बात कहना चाहूँगा कि वास्तव में यह प्रदूषण की बात पहले कोई जानता भी नहीं था। मुझे ख्याल है जब मैं इंजीनियरिंग पढ़ता था तब प्रदूषण की कोई भी बात नहीं बताया करते थे, लेकिन सबसे पहले ये प्रदूषण की बात उस समय निकली जब ये प्रदूषण के लिए श्रीमती इंदिरा गांधी विश्व प्रदूषण में संस्था, उस जो ग्रुप था उसमें पहली बार गईं और वहाँ उन्होंने कहा था कि गरीबी सबसे बड़ा प्रदूषण है। और उसके बाद सब जैसे बैठे ही रहे, किसी ने कोई इस पर बहुत मंथन नहीं किया। और ये 1992 की बात है, ब्राज़ील में रियो डी जेनेरियो में, जहाँ पहला बहुत बहुत बड़ा विश्व का ये पर्यावरण प्रदूषण की कॉन्फ्रेंस हुई और वहाँ पर इस बात को कहा गया कि ये जो प्रदूषण है इसका मुख्य कारण मनुष्य का लाइफस्टाइल है और लाइफस्टाइल के कारण ही मनुष्य चूँकि लग्जूरियस लाइफस्टाइल जीता चला आ रहा है और उस पर आगे बढ़ता चला जा रहा है, इसलिए उसे अधिक संसाधनों की आवश्यकता पड़ती है, अधिक लकड़ी की, अधिक जितने साधन हैं, और इस कारण से जब मोटर कार चाहिए तो पेट्रोल भी चाहिए, डीजल भी चाहिए, ये भी प्रदूषण होता है। जंगल कटते हैं, लकड़ी होती है, लकड़ी की आवश्यकता, फर्नीचर बनते हैं, मकान बनते हैं, आदि आदि। आप जिस भी क्षेत्र में जाएंगे ये सब बाह्य प्रदूषण को ही फैलाते हैं। और जब ये बाह्य संसाधन और और अधिक पूरे वातावरण में जब फैलते जाते हैं तो ये ही एक प्रदूषण का एक अधिकतर मुख्य कारण है और इस पर ही आज विश्व बहुत चिंतित है।
जी बिल्कुल सही कहा आपने। महात्मा गांधी जी ने भी कहा है कि there is enough for every man need but not enough for every man greed. इसलिए मुझे लगता है कि हमें इस प्रिंसिपल को अपनाना चाहिए और बहुत ज़्यादा यानी अनावश्यक रूप से संसाधनों का उपयोग करने से बचना चाहिए। अब मेरा सवाल ब्रह्मा कुमार बृजमोहन जी से है कि आप हमारे दर्शकों को बताएं कि बाह्य प्रदूषण तो सब जानते हैं, लेकिन क्या आंतरिक प्रदूषण भी होता है जिसकी वजह से बाह्य प्रदूषण पर गहरा असर पड़ता है?
मैं ये समझता हूँ कि बाहर का जितना भी प्रदूषण है वो वास्तव में अंदर के प्रदूषण के कारण ही है। हमारे brahma kumaris में एक स्लोगन है, mental pollution leads to environmental pollution. आप देखिए, एक गीत भी होता था, सूरज ना बदला चांद ना बदला ना बदला ये आसमान, कितना बदल गया इंसान। तो सारी दुनिया में आप देखेंगे कि सबसे एक्टिव सारी दुनिया के बाहर ये साधनों को यूज़ करने वाला अगर कोई योनि है तो मानव है। अन्य सब योनियाँ तो इंस्टिंक्ट से चलती हैं। तो मानव जब संसाधनों का, बाहर की चीज़ों का सदुपयोग करता है तो दुनिया ठीक ठाक रहती है, और जब मानव दुरुपयोग करता है तो दुनिया बिगड़ जाती है। हम यूँ भी कह सकते हैं कि इंसान जब ऊंचे ख्यालात का श्रेष्ठ होता है तो दुनिया श्रेष्ठ होती है, जब इंसान नीचे आ जाता है तो दुनिया नीचे आ जाती है। अब मनुष्य के अंदर आप देखेंगे तो हमारे अंदर है मन। तो आ, यूँ भी कहा जाता है कि जैसा अन्न वैसा मन, जैसा पानी वैसी वाणी, लेकिन वास्तव में जैसा मन होता है उसी प्रकार का अन्न का वो उपयोग करता है। आप देखेंगे कोई व्यक्ति कैसा भोजन करता है, एक सात्विक भोजन करने वाला व्यक्ति वैसी चीज़ें ढूंढता है, और एक दूसरी प्रकार का है अपने प्रकार की चीज़ें ढूंढता है। तो वास्तव में तो मन ही काम कर रहा है ना। अगर मन प्रदूषित होता है तो वो हर चीज़ को प्रदूषित कर देता है। तो मेरा मानना तो ये है कि आंतरिक प्रदूषण ही बाहर प्रकट होता है, चाहे वो संबंधों में हो, चाहे वो संसाधनों में हो, किसी भी चीज़ में हो, हमारा मन दुरुस्त तो तन दुरुस्त।
लोगों ने गलत समझ लिया है कि sound mind in a sound body. हम ये कहते हैं विचार करिए, अगर माइंड साउंड होगा तो बॉडी साउंड रहेगी ना, क्योंकि मन जैसा अन्न सेवन करेगा, जैसे उसके विचार होंगे, जैसा उसका आहार होगा, उसी अनुसार तो उसका शरीर रुष्ट पुष्ट रहेगा। इसी प्रकार से बाहर के वातावरण को मनुष्य प्रभावित करता और मनुष्य का मतलब है मनुष्य का मन, ऐसा मैं मानता हूँ।
जी, बहुत सुंदर। आज आपने हमारे दर्शकों को ये बताया कि बाह्य प्रदूषण के साथ साथ आंतरिक प्रदूषण को भी ठीक करना ज़रूरी है। आगे हम आपसे जानेंगे कि आंतरिक प्रदूषण को ठीक करने के लिए हमें क्या करना चाहिए। लेकिन अभी मैं पूछना चाहूँगी bk मोहन सिंघल जी से कि अगर हम बात करें इस साल विश्व पर्यावरण दिवस की थीम की, तो United Nation officially ecosystem restoration decade की शुरुआत कर रहा है, जो कि 2021 से लेकर 2030 तक चलेगा। आप हमारे दर्शकों को बताएं कि इकोसिस्टम रेस्टोरेशन का मतलब क्या है।
बहुत अच्छा, क्योंकि इकोसिस्टम रेस्टोरेशन हम पुनः उस स्थिति पर पहुंच जाएं जब पर्यावरण प्रदूषण नहीं था और हमारा इकोसिस्टम बहुत ही बैलेंस्ड था। और ये इकोसिस्टम बैलेंस तभी होता है जब मनुष्य और प्रकृति सभी कोई मिल करके वास्तव में इस पर ध्यान दें, कार्य करें। वास्तव में देखा जाए तो प्रकृति शब्द के दो अर्थ होते हैं। एक होता है प्रकृति शब्द का अर्थ ये पांच तत्व, जल, अग्नि, वायु, पृथ्वी, आकाश, जो बाह्य संसार में दृष्टिगोचर होते हैं, और इन्हीं पांच तत्वों से ही हमारा ये शरीर भी बना हुआ है। और दूसरा प्रकृति शब्द का अर्थ होता है हमारी इंटरनल प्रकृति, हमारी आंतरिक प्रकृति, हमारा क्या सोचना करना आदि है। और इसीलिए जहाँ दोनों प्रकृति का अगर बैलेंस होता है, बाह्य प्रकृति का और हमारी आंतरिक प्रकृति का, तो वहाँ पर ही वास्तव में रेस्टोरेशन बहुत सही ढंग से चल सकता है। मुझे याद आता है 1990 की बात, जब 92 में पहली बार जो मैं बता रहा था ब्राज़ील रियो डी जेनेरियो में कॉन्फ्रेंस हुई थी, तो उस समय वो डिकेड मनाया गया था 10 वर्ष की awareness decade of environment degradation. तो उसका जब तक उसकी ये पता नहीं चलेगी कि किस वजह से हमारा प्रदूषण गिर रहा है, कम खराब होता जा रहा है, तब तक हम उसका उद्धार कैसे करेंगे। इसलिए उन 10 वर्षों में इस ईश्वरीय विश्वविद्यालय ने लगभग 10-11 कॉन्फ वो निकाले पर्यावरण प्रदूषण के लिए अवेयरनेस कैंपेन, और ये अवेयरनेस कैंपेन पूरे भारत भर में निकाले गए और केवल भारत ही नहीं बल्कि भारत के बाहर नेपाल में भी। तो सबसे पहली आवश्यकता है अवेयरनेस की, जागृति की। और वो चूँकि अब जागृति तो हो ही गई है, पूरे विश्व भर में सब जान गए हैं, तो अब रेस्टोरेशन की जो बात होती है, इस रेस्टोरेशन के लिए हमें कुछ थोड़ा लीक से हटकर भी सोचना पड़ेगा कि स्थूल कारण तो है ही हैं, क्योंकि जंगल कट रहे हैं आदि आदि जितने ये सब हो रहा है, ये सब तो एक मुख्य कारण है ही, लेकिन साथ साथ इसके मुख्य कारण, जैसा कि भाई साहब ने भी आपको बताया कि मनुष्य की नकारात्मक प्रवृत्तियां हैं, और सबसे पहले कोई भी बात होती है मनुष्य के मन में आती है, मन के अंदर जब आती है फिर वो डिस्कस करता है, वाणी में आती है, कर्म में आती है, और इस कारण से प्रदूषण का डिग्रेडेशन होता चला जाता है। तो मैं समझता हूँ कि इसके रेस्टोरेशन के लिए आज आवश्यकता ये है कि हम भौतिक लेवल पर सोचने के साथ साथ एक सूक्ष्म आंतरिक लेवल पर भी इस बात को विचार करें कि किस प्रकार से हमारी मानसिकता वो गिरती चली जा रही है, और उस मानसिकता गिरने के कारण ही ये पर्यावरण प्रदूषण बढ़ता चला जा रहा है। और इसीलिए आज मुख्य आवश्यकता इसके रेस्टोरेशन की है कि सबसे पहले हम अपनी मानसिकता को और ऊपर उठाएं, पॉजिटिव बनाएं।
तो दर्शकों, अगर प्रकृति के साथ हमारे संबंधों को पुनः स्थापित करना है तो आज से ही इकोसिस्टम रेस्टोरेशन की ओर आगे अपने कदम बढ़ाने होंगे। और साथ ही मैं चाहूँगी कि हमारे दर्शक ये भी जानें कि वे किस तरह से प्रदूषण को रोकने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं, हमारी पर्सनल जिम्मेदारी क्या है। जी मोहन सिंघल जी।
वास्तव में तो हर एक की पर्सनल जिम्मेवारी है। अगर हम ये सोचेंगे भाई मेरा अकेले के करने से क्या होगा, पूरा संसार पड़ा है और पर्यावरण प्रदूषण तो होता ही जा रहा है, ऐसा सोचने से नहीं चलेगा, क्योंकि मनुष्य समाज की इकाई है और हम अगर पॉजिटिव सोचेंगे, हमारा परिवार सोचेगा, हमारा समाज सोचेगा, और इस प्रकार से पूरा विश्व ही पॉजिटिव रीति से सोचता चला जाएगा। और इसके लिए सबसे पहले एक बहुत बड़ा कदम यही होगा कि हम कुछ पौधे लगाएं।
हर एक व्यक्ति और अधिक न भी लगा सके तो कम से कम अपने जन्म दिवस के ऊपर वो एक एक पौधा ज़रूर लगाए, क्योंकि मुझे मालूम है मैं जिस ऑर्गेनाइजेशन में था ओएनजीसी में, वहाँ पर भी इस बात को सोचा गया था और बस हर एक ने जब अपने अपने जन्मदिन पर लगाना शुरू किया तो कुछ समय में ही ये बहुत हज़ारों लाखों की संख्या में उस ऑर्गेनाइजेशन में ही पौधे बढ़ गए।
जी बिल्कुल सही कहा आपने, पर्यावरण ही हमारी सच्ची संपत्ति है। पदार्थ सीमित हैं और इच्छाएं असीम हैं और इन असीम इच्छाओं की पूर्ति ये भौतिक पदार्थ नहीं कर सकते हैं, इसलिए हमें भोग और उपयोग का सीमाकरण करना चाहिए। अब मैं अगला सवाल bk बृजमोहन जी से पूछना चाहूँगी कि जैसे किसी भी धर्म का ये मानना है कि यदि विकास की नींव आध्यात्म पर आधारित होती है तो विकास जीवन में वरदान बन जाता है और स्वस्थ समाज की संरचना होती है, लेकिन शायद आज के मनुष्य ने दूसरे यानी आध्यात्मिक पहलू को समझा ही नहीं, जो आज विकास के बजाय हम सर्वनाश की ओर जा रहे हैं, जिसे हम कह सकते हैं कि आंतरिक प्रदूषण का कारण कहीं ना कहीं आध्यात्मिक पहलुओं को अनदेखा करना रहा है। तो अब आप बताएं कि हम सभी अपने आंतरिक प्रदूषण से कैसे मुक्त बने।
देखिए, जैसा मैंने पहले भी बताया है कि चीज़ अंदर से शुरू होती है। दुनिया में ये कहा भी गया है, everything begins with the mind. United Nations ने भी कहा है, wars are born in the minds of men. और इसी साथ ये भी कहा गया है कि peace is also can also be born in the minds of men. अब प्रश्न ये है कि जितना भी बाहरी प्रदूषण है उसका मूल कारण क्या है कि आज का मानव अपने आप को शरीर मान के चलता है और वास्तव में हम आत्मा हैं। तो जब शरीर मान के चलेगा तो उसको बाहर की चीज़ें ही दिखाई देंगी और शरीर आप जानते हैं नश्वर है, भौतिक है, तो व्यक्ति भौतिक संसाधनों को इकट्ठे करने की कोशिश करता है। वो सोचता है कि शायद मेरा सुख शांति इस पर आधारित है। लेकिन अगर आप गहराई से सोचें तो सुख शांति की अनुभूति तो मन को ही होती है, दुख और अशांति की अनुभूति भी मन को होती है। तो अगर हम अपने मन की लेवल पर, मन आत्मा का एक संकल्प शक्ति का नाम है, अगर हम मन की लेवल पर हम पुरुषार्थ करें तो आप देखेंगे कि सारे ही प्रदूषण का कारण जो होता है, जैसे पहले ग्रीड की बात की जा रही थी, लोभ की बात की जा रही थी, तो मन के अंदर पांच विकृतियां आ जाती हैं जिनको हम अच्छी तरह से जानते हैं। क्रोध है, लोभ है, मोह है, अभिमान है, काम वासना है, ये सब मन के अंदर आती है। आज आप देखेंगे युद्ध की इतनी तैयारियां हो रही हैं, मनुष्यों को आपस में विश्वास नहीं है, कितना धन और खर्च हो रहा है और हम विनाश की ओर जा रहे हैं। तो वास्तविकता ये है कि मन के अंदर अगर हमारे घृणा होगी, ईर्ष्या होगी, द्वेष होगा, लोभ लालच होगा, अभिमान होगा, तो हम सारे संसाधनों का दुरुपयोग ही करेंगे। इसलिए मैं ऐसा समझता हूँ, हमारा अनुभव है इस प्रकार का, केवल हम अपने मन को स्वच्छ बना लें, मन को प्रदूषण मुक्त बना लें, अन्य चीज़ें आप ही प्रदूषण से मुक्त हो जाएंगी। और मन के प्रदूषण मुक्त बनाने का एक ही तरीका है कि हम सदा शुभ सोचें, शुभ सोचें, दूसरों के लिए भी शुभ सोचें, शुभ संकल्प करें, शुभ भावना रखें, शुभ कामना रखें, हर चीज़ में कल्याण देखें और हर सर्व का कल्याण देखें। तो मैं ये समझता हूँ ऐसा करने से कम से कम brahma kumaris में तो हमारा अनुभव है कि लाखों ब्रह्मा कुमार कुमारियाँ जो ना केवल भारत में हैं बल्कि विश्व के एक सौ सैंतीस देशों में हैं, हम सबका ये अनुभव है कि जब से हमने मन की का शुद्धिकरण किया है, शुभ सोचना शुरू किया है, शुभ भावना रखनी शुरू की है, तो हमारे संसाधन भी जो हैं वो हमारे सदुपयोग में आने लगे हैं, बल्कि कम संसाधनों में हम ज़्यादा संतुष्टि पाने लगे हैं। अब मन को सशक्त और शुद्ध करने के लिए राजयोग एक सर्वश्रेष्ठ माध्यम है, क्योंकि राजयोग योग का अर्थ होता है वो हमको हमारी इंद्रियों का राजा बनाता है। अभी हम शारीरिक इंद्रियों के गुलाम हैं, तो उसकी बजाय अगर हम शारीरिक इंद्रियों के राजा बन जाए, कहा जाता है मन जीते जगत जीत, तो माइंड कंट्रोल सब कंट्रोल सबसे इम्पोर्टेंट है। और माइंड कंट्रोल का सबसे आसान तरीका है कि हम राजयोग का अभ्यास करें, और इसकी शिक्षा ही brahma kumaris में दी जाती है।
जी बिल्कुल, क्योंकि आध्यात्मिकता भी ये कहती है कि जैसा हम सोचते हैं उसका सीधा असर प्रकृति पर पड़ता है। कई संशोधनों में भी यह देखा गया है कि शुद्ध विचारों के बीच जिस पौधे की परवरिश होती है वह बहुत स्वस्थ रूप से प्रगति को पाता है। तो आइए हम सभी ये संकल्प करें कि राजयोग के माध्यम से अपने शुभ विचारों से वातावरण और प्रकृति को शुद्ध बनाकर विश्व पर्यावरण की समस्या से बचेंगे। जितना हो सके प्रकृति का आभार मानें, प्रकृति की इमोशनल वाइब्रेशन ठीक करने का संकल्प लें।
विश्व पर्यावरण दिवस ये बहुत बड़ा विषय है, क्योंकि जलवायु परिवर्तन की समस्या किसी एक देश की नहीं बल्कि पूरे विश्व की है। लेकिन फिलहाल वक्त को देखते हुए चर्चा को यहीं समाप्त करते हैं। आप दोनों का pmtv से बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। हमसे जुड़ने के लिए भी जो आपने अपना अमूल्य समय निकाला और दर्शकों को बेहद खास जानकारियाँ दी, इसके लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद। ओम शांति। कहते हैं भगवान हमारे पिता हैं और धरती हमारी माँ है, और यदि हम दोनों की आज्ञाओं का पालन करें तो हमारे जीवन में हारमोनी आ जाएगी, प्राकृतिक संतुलन बना रहेगा, जिससे ग्लोबल वार्मिंग, मृदा अपरदन, भूस्खलन तथा अन्य प्राकृतिक आपदाओं से बचे रहेंगे। प्रदूषण समाप्त होगा और हमारा जीवन भी तनाव मुक्त खुशहाल बनेगा, क्योंकि जब मनुष्य परमात्मा की आज्ञा मानकर स्वयं में श्रेष्ठ बदलाव लाएगा तो वो दूसरों के साथ भी अच्छा व्यवहार करेगा और तभी प्रकृति के साथ भी अच्छा व्यवहार कर पाएगा। इसलिए ये ज़रूरी है कि आज हम और आप मिलकर कुछ सकारात्मक कदम उठाएं और ये बहस सिर्फ डायलॉग तक लिमिटेड ना रहे, बल्कि स्वयं भी जागृत होकर लोगों में भी चेतना जगाएं। इस प्रकृति को नया जीवन देकर इसका अस्तित्व बचाएं, क्योंकि we have only one planet. आज के इस खास पेशकश में बस इतना ही। फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ, तब तक के लिए दीजिए हमें इजाज़त। नमस्कार, ओम शांति।